सो हेलो एवरीवन, आज के सेकंड वीडियो में आप सबका स्वागत है। अगर आपने आज का फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है सो ये वाला आज का फर्स्ट वीडियो इसको डेफिनेटली देख लेना। साथ में गाइस ये वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें मैंने इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बताया है जो इस वीक में है, जैसे कि इंडिया के C P, C P I inflation का डेटा, देन यूएस के सी पी आई इन्फ्लेशन का डेटा, ये सब कुछ। सो डेट टाइम एंड सब कुछ मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है कि कब क्या होने वाला है, सो डेफिनेटली देख लेना। एंड साथ में ये वीडियो भी है काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड एजुकेशनल पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। सो आप इन तीनों वीडियोस को देख सकते हो, लिंक मैं इन तीनों वीडियोस का आई बटन पे डाल दूंगा, या फिर आप एक काम कर सकते हो इस वीडियो को एंड तक देख लो एंड देन एंड स्क्रीन में मैं चारों या तीन वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, सो आप डायरेक्टली जंप कर सकते हो। So without any delay start करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी के बारे में। सो आप यहाँ पे देख सकते हो निफ्टी जो है 0.11, मतलब आप कह सकते हो 0.1% पे है प्लस पे। एंड यहाँ पे ऑब्वियसली कंसोलिडेट ही कर रही है, ऊपर नीचे ऊपर ऊपर नीचे। एंड जैसे मैंने आपको बताया था ये वाला लाइन पिछले वीडियो में, इस वाले वीडियो में आपको बताया था कि ये वाला जो लाइन है, ये वाला लाइन एक रेजिस्टेंस था जो कि सपोर्ट के जैसा काम कर रहा है, दो बार इसने सपोर्ट लिया हुआ है। सो अभी निफ्टी का तो हाल ये है। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं जेएलआर। अब जेएलआर क्या है? Jaguar Land Rover. JLR wholesale numbers from January March drive Tata Motors shares to seven months high. So अब यहाँ पे जो global research broking firm Goldman Sachs, आपको पता होगा काफ़ी सारे रिपोर्ट्स आते हैं गोल्डमैन सैच के। सो, uh, उसने अपग्रेड किया है uh, इस स्टॉक को बाई में। सो, पहले शायद न्यूट्रल था जो भी था, अभी बाई में अपग्रेड कर दिया है। क्यों? Improved volume outlook, improved volume को देख करके for the company's luxury arm JLR, Jaguar Land Rover के इंप्रूव्ड वॉल्यूम आउटलुक, मतलब यहाँ पे ज़्यादा कार्स बिक रही है, सेल्स ज़्यादा हो रही है, उस हिसाब से यहाँ पे जो इस ब्रोकिंग फर्म ने यहाँ पे एक अपसाइड देखा है, मतलब अपसाइड पोटेंशियल 24% का Tata Motors में, तो twenty five, twenty four percent का एक अपसाइड पोटेंशियल इनको दिखता है। देन अगर हम बात करें यहाँ पे, सो uh, आप आगे इसको रीड कर सकते हो खुद से ही। मैं एक चीज़ और यहाँ पे रीड कर देता हूँ, जो नंबर्स की बात हो रही है, सो ये नंबर्स आप यहाँ देख सकते हो। जो ग्लोबल सेल्स है वो 1,07,000 जा चुकी है। जैगुआर लैंड रोवर के बारे में बात हो रही है, मतलब जैगुआर और लैंड रोवर की जो ग्लोबल सेल्स है वो 1,07,000 हो चुकी है, जिसमें कि 15,500 के आसपास जो है जैगुआर है एंड 92,000 के आसपास जो है लैंड रोवर है। एंड बाकी आप और नंबर्स को यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे नंबर्स कुछ लिखे हुए हैं, सो आप पॉज करके रीड कर लेना, मैं आगे बढ़ता हूँ। देन यहाँ पे अगर मैं आगे जाऊँ तो <clears throat> सॉरी, आपको पता होगा गैस से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ आ रहा है। तो न्यूज़ क्या है, तो ऑब्वियसली गैस प्राइसेस जो है कम हो रहे हैं एंड uh, मतलब गैस प्राइसेस को कट किए जा रहे हैं। एंड इसी वजह से यहाँ पे देख सकते हो एमजीएल मतलब Mahanagar Gas limited, IGL मतलब Indraprastha Gas Limited, then Adani Gas मतलब Adani total gas, share surges at as lower input cost. तो मतलब यहाँ पे पता है input cost as cost a relief for CGDs मतलब सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर्स। तो यहाँ पे देख सकते हो the union cabinet on Thursday approved revised डोमेस्टिक गैस प्राइसिंग जो मैंने आपको बताया। Post the development C G Ds मतलब city gas distributor companies have announced एक cut in C N G P N G prices over the weekend. And यहाँ पे आप बाकी चीज़ें को खुद से ही रीड कर सकते हो। uh, मतलब डोमेस्टिक प्राइसेस जो है इतना फ्रॉम वन अप्रैल एम एम, मतलब जो भी है आप खुद से ही रीड कर लेना एंड पॉज करके वीडियो को। देन आगे बढ़ते हैं। So O N G C oil India stand to gain from new gas prices mechanism. तो आपको पता है, जैसे मैंने आपको पिछले मतलब इसके पहले ही बताया, मतलब इस, इस वाले में आपको बताया कि यहाँ पे जो है the formula of new gas pricing mechanism will include a floor and ceiling at four dollar and six point five dollar respectively. मतलब यहाँ पे जो फ्लोर है मतलब डाउन साइड है वो फोर डॉलर तक होगा, उससे नीचे नहीं जाएगा, ऐसा कुछ है। एंड देन जो अपसाइड है मतलब जो सीलिंग है वो सिक्स पॉइंट फाइव डॉलर होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। And the ceiling will be kept in force for the next two years, मतलब नेक्स्ट टू ईयर्स तक जो है सीलिंग उसको रखा ही जाएगा कि six point six point five के ऊपर नहीं जाएगा प्राइस uh, यहाँ पे जो है टू ईयर्स तक। एंड बाकी चीज़ें आप यहाँ पे रीड कर सकते हो, uh, जो कि uh, यहाँ पे the domestic gas price mechanism unveiled by the government last week is likely to be beneficial for upstream companies such as O N G C, मतलब यहाँ पे oil and natural gas corporation limited and oil India, इनके लिए जो है आप कह सकते हो बेनिफिशियल होने वाला है, लाइकली टू बी बेनिफिशियल। अब ठीक है, आप वीडियो को पॉज करके आगे रीड कर लेना। अगली न्यूज़ की तरफ चलते हैं। सो अदानी ग्रीन की तरफ से एक न्यूज़ आ रही है, मतलब अदानी का ही ऑब्वियसली एक स्टॉक है। सो यहाँ पे जो है एक अपर सर्किट लग रहा है, आपने देखा होगा ग्रीन में भी अपर सर्किट है एंड ट्रांसमिशन में भी अपर सर्किट है, अगर आप देख रहे होगे तो मार्केट को। सो ग्रीन का जो अपर सर्किट है उसके पीछे का रीजन क्या है, तो अराउंड 13.7 लाख शेयर्स, मतलब तेरह लाख सत्तर हजार शेयर्स जो है, जो कि होता है 0.1% इक्विटी, मतलब शेयर का 0.1% इक्विटी जो होता है, जिसका प्राइस कितना होता है वन टू थ्री, मतलब एक सौ तेईस करोड़ के आसपास का प्राइस होता है। Changed hands on the average of 899 per share. तो यहाँ पे एक रिपोर्ट है C N B C, C N B C T V eighteen का, एंड उसमें जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि थर्टीन लाख सेवेंटी थाउजेंड, मतलब अराउंड आप कह सकते हो फोर्टीन लाख के आसपास जो शेयर्स है, जिसका इक्विटी होता है 0.1%, उसका वर्थ अराउंड होता है 123 करोड़। चेंज्ड हैंड्स मतलब यहाँ पे एक ने uh, दूसरे को सेल किया है या दूसरे ने बाई किया है पहले से, जो भी कह लो। लेकिन यहाँ पे जो है किसने सेल किया है किसने बाई किया है, कोई भी यहाँ पे जो है देख सकते हो details of buyers and sellers were not known, लेकिन यहाँ पे जो है डिटेल्स यहाँ पे नोन नहीं है, लेकिन हाँ बल्क डील हुई है, ब्लॉक डील हुई है, तो ठीक है, यहाँ पे इसलिए अपर सर्किट है इसमें। एंड उसके बाद एक और न्यूज़ है शोभा के बारे में, शोभा के बारे में, शोभा शोभा जो भी है, rallies four percent on record one four six three crore sales but regulatory concern. तो यहाँ पे कुछ रेगुलेटरी कंसर्न अभी भी हैं जो कि uh, मतलब थोड़े लॉन्ग टर्म मतलब बहुत दिन पहले से ही है, एंड रेगुलेटरी कंसर्न अभी भी है, लेकिन यहाँ पे जो है फोर परसेंट रैली है। क्यों? यहाँ पे जो है सेल्स जो है one thousand four hundred sixty three crore का एक रिकॉर्ड सेल्स यहाँ पे मिला है। बाकी आप आगे इसको रीड कर सकते हो।
Shares of real estate developer Sobha opened a 4% higher on 10th April after, after the company said that it has achieved the highest ever quarterly sales value, मतलब आज तक का highest ever quarterly sales value जो कि है 1463 करोड़, up 3% from the last quarter and 32%, मतलब 3% ज़्यादा है प्रीवियस क्वार्टर से एंड 32% ज़्यादा है इसके पहले साल के इसी क्वार्टर से, मतलब ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन की बात हो रही है। बाकी आप पॉज करके देख सकते हो यहाँ पे this comes just weeks after income tax department sleuths raided on the company's offices in Bengaluru and Chennai. तो ये जो भी डिटेल है यहाँ पे शायद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो भी है इनके वजह से आया था। एंड बाकी बस यही था अभी का कुछ न्यूज़, अराउंड मैंने पाँच न्यूज़ कवर किया। एंड इसके बाद जो भी न्यूज़ आएंगे मैं अप टू डेट आपको बताता जाऊंगा एक एक करके, एक एक करके। तो गाइज अब मान लो एक वीडियो अगर मैं बनाऊंगा एक न्यूज़ पे तो वो थोड़ा सा आप समझ लो मतलब ज़्यादा आप कह सकते हो कि उतना मज़ा नहीं आएगा, इसलिए मैं एक साथ पाँच और सात इस तरह के न्यूज़ कवर करने की कोशिश करता हूँ ताकि वीडियो का भी लेंथ थोड़ा छोटा रहे एंड then हाँ पाँच सात न्यूज़ भी एक साथ कवर हो जाए। सो बस अब एंड करते हैं यहीं पे वीडियो को, लेकिन यहाँ पे पूरे दिन का वीडियो का एंड नहीं है, इसके बाद भी काफ़ी सारे वीडियोज़ आने वाले हैं क्योंकि अभी तो जस्ट आप कह लो स्टार्टिंग है, अभी और भी न्यूज़ आने वाले हैं। सो जो भी न्यूज़ आएगा मैं आपको कवर करता रहूँगा, तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर देना latest news को जानने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।